नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, अगले दस दिनों के अंदर बड़ा चमत्कार होने वाला है, क्योंकि मिथुन राशि वाले जातकों को बहुत बड़ी खुशखबरी प्राप्त होने वाली है। माता दुर्गा की कृपा से आपके जीवन में विशेष बड़े शुभ समाचारों की प्राप्ति होंगी और आने वाले दस दिनों के अंदर आपके जीवन के सारे दुख तकलीफें, समस्याएँ, संकटें और आर्थिक तंगियों से आपको छुटकारा प्राप्त होने वाला है। माता दुर्गा की कृपा से आपके जीवन में आपको सुनहरे अवसरों की प्राप्ति होंगी और हमारे गुरुजी ने चंद्रमा में और अंतरिक्ष में होने वाले ग्रह गोचर में परिवर्तन को आंका है और उनके आंकने के बाद आपके जीवन में विशेष बड़े परिवर्तन को लेकर आपको विशेष खुशखबरी देने वाले हैं तथा आपको जीवन में जो भी कष्ट या समस्याओं से आप घिरे हैं उन सबों से छुटकारा प्राप्त होंगे। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, मिथुन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आप काफ़ी खुश रहेंगे, प्रेम जीवन में खुशियां भरे पलाएंगे, आपके आत्मविश्वास और पराक्रम में बढ़ोतरी होंगी। अविवाहित लोगों को विवाह का अच्छा रिश्ता मिल सकता है, पुराने रोगों से मुक्ति मिल सकती है, घर परिवार के लिए कीमती चीजों की खरीदारी करने की संभावना है। मेहनत और सब्र का फल भी आपको पूरा पूरा प्राप्त होंगे। दोस्तों के साथ नई योजनाएं बनाने के अवसर मिल सकते हैं जो आगे चलकर आपके लिए फायदेमंद सिद्ध होंगे। जमीन जायदाद खरीदने के लिए अच्छा समय हो सकता है। भाग्य आपका पूरा साथ देने वाला है। पैसों से संबंधित आपको कोई अच्छी खबर मिल सकती है। विद्यार्थियों के लिए समय काफी उत्तम रह सकता है। कोई भी कार्य करने से पहले माता पिता की सलाह लेना आपके लिए उचित हो सकता है। पैसों का नया निवेश करने के लिए समय बढ़िया रहेगा। पदोन्नति और वेतन की वृद्धि हो सकती है। आप किसी सफर के दौरान किसी प्रभावशाली लोगों के साथ जान पहचान बढ़ा सकते हैं। मित्रों, मिथुन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आपके हमदर्द आपके जीवन में आपका सहयोग कर सकते हैं। आपके कार्य क्षेत्र में बढ़ोतरी होंगी। आप अपने सपनों को साकार करने के लिए कोशिश कर सकते हैं तथा आपके जीवन में जो भी परिवर्तन होने वाले हैं वे आपके लिए शुभ और काफी लाभदायक होंगे। आप अपने सपनों को साकार कर सकते हैं। आपको महादेव जी के आशीर्वाद से अच्छे परिणाम हासिल होंगे। माता दुर्गा की कृपा से आपके जीवन में जो भी परेशानियां चल रही हैं वह खत्म हो सकती हैं। सामाजिक कार्य और राजनीतिक के कार्यों में सफलता प्राप्त होंगी। आपकी आमदनी में बढ़ोतरी होंगी। कोर्ट कचहरी के मामलों में आपको सफलता हासिल हो सकती है। आपके जीवन में आने वाले सभी प्रकार के कष्टों का निवारण होंगे। आप तेजी से प्रगति करते हुए समाज में अपनी एक अलग से भी अलग पहचान बना सकते हैं। समाज वाले, घर वाले, परिवार वाले आपकी इज्जत कर सकते हैं। मिथुन राशि के जातकों के जीवन में विशेष बड़े सुनहरे अवसरों की प्राप्ति होने वाली है। मित्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे कि आप लोगों के जीवन की परिस्थितियों में सुधार आने वाला है। नौकरी मिलने का योग प्रबल दिख रहा है। पारिवारिक झगड़ों से राहत मिल सकती है। आपको पैसों के साथ साथ सच्चा प्यार भी अवश्य हासिल होंगे। आपके घर परिवार में कोई शुभ कार्य का आयोजन हो सकता है। संतान की तरफ से आपके सभी परेशानियाँ दूर होंगी, आपका व्यापार बहुत ही तेजी से चलेगा, इनसे आपको लाभ भी भरपूर मात्रा में प्राप्त होंगी। आपके जीवन में आपको विशेष बड़ी खुशखबरी अवश्य हासिल होंगी। आप अपने सपनों को साकार कर सकोगे। धन दौलत में भी बढ़ोतरी होंगी। शनिदेव की कृपा से भाग्य के बलबूते आपको बड़ा फायदा मिलने वाला है। अचानक आमदनी के नए मार्ग हासिल हो सकते हैं। हर क्षेत्र में आपकी पकड़ मजबूत रहेंगी। परिवार से जुड़ी हुई सभी चिंताएं दूर हो सकती हैं। नौकरी के क्षेत्र में पदोन्नति और आय में वृद्धि होने की पूरी पूरी संभावना बन रही है। सामाजिक लोगों के साथ आपके रिश्ते बेहतर होंगे। आर्थिक पक्ष भी पहले से काफी मजबूत होंगे। आप दूसरों को अपनी बातों से प्रभावित करने में सफल हो सकते हैं। आपको माता पिता का सहयोग अवश्य प्राप्त होंगे। ऑफिस में सीनियर भी आपके रिश्तों को मजबूत कर सकते हैं। आपको अपने किसी अच्छे काम के लिए नए इन्वेस्टमेंट मिल सकते हैं। आप नया मकान या वाहन खरीदने का मन बना सकते हैं। दोस्तों के साथ कहीं घूमने का प्लान बना सकोगे। सामाजिक जीवन भी आपका व्यस्त रह सकता है, लेकिन अंतिम समय में पारिवारिक दायित्वों को पूरा करने के कारण आपको सामाजिक योजनाओं में बदलाव करना पड़ सकता है। अधूरे पड़े कार्यों में भी आपकी गति आ सकती है। विद्यार्थियों को परीक्षा में परिणाम अच्छे प्राप्त होंगे। घरेलू सुख सुविधाओं में वृद्धि होंगी। आपका खुशनुमा व्यवहार घर में खुशी का माहौल बना देगा। शैक्षणिक कार्यों में भी आपका मन लगने वाला है। आप दूसरों के उलझे हुए मामले को तुरंत सुलझाने में सफल होंगे। आपको राजनीतिक से जुड़े किसी कार्य में सफलता मिल सकती है। आप किसी सही योजनाओं के तहत अपने करियर में बदलाव कर सकते हैं। आपके जीवन में आपको विशेष बड़ी खुशखबरी अवश्य हासिल होंगी। आप आप अपने प्यार भरे सब शब्दों से, प्यार भरे बातों से सबका दिल जीतने में काफ़ी सक्षम होंगे। आपको खुशियां भी प्राप्त होंगी। आप अपने जीवन में बहुत सारे तनाव और समस्याओं से छुटकारा प्राप्त कर सकते हैं। आपको अपने कामकाज को बहुत ही सावधानी से करने की जरूरत रहेगी। आपका स्वास्थ्य भी काफ़ी अच्छे होंगे। आप अपने कार्य क्षेत्र में किसी बड़ी साजिश का शिकार हो सकते हैं और किसी बड़े मामले में आपको अदालत के आसपास बेहतर यात्राओं को करने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। ऐसे में आप अपने सभी लोगों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने की अवश्य कोशिश करें। आपके जीवन में जो भी बदलाव होने वाले हैं वे सारी की सारी आपको विशेष रूप से सफलता दिलवाने वाले हैं। मित्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे कि आपके जीवन में आपको विशेष रूप से अपने कंट्रोल क्रोध पर करने होंगे, अन्यथा आपका बना हुआ कार्य बिगड़ सकता है। आने वाला समय इन राशि वाले लोगों की किस्मत पूरी तरह से पलटने वाली है। पुराने मित्रों से मुलाकात हो सकती है और कोई पुराना कर्ज भी आसानी से छुटकारा मिल सकता है। आपको उधार दिए हुए पैसे भी वापस मिल सकते हैं। आप लोगों के जीवन में नया बदलाव होने वाला है, जिनकी वजह से आपके जीवन में खुशहाली आ सकते हैं। प्रेम संबंधित क्षेत्रों में भी आपको सफलता मिल सकती है। पुराने मित्रों से मुलाकात अवश्य होंगी। आप कोई पुराने कर्ज को चुका आप अपनी योजनाओं में काफ़ी ज़्यादा बदलाव कर सकते हैं। आपके जीवन की सारी परेशानियों से आपको छुटकारा प्राप्त होंगी। मिथुन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आप अपने कष्टों और समस्याओं से छुटकारा प्राप्त कर सकोगे। आपके द्वारा किए गए कार्य फैसले भी लाभदायक सिद्ध होंगे। मित्रों और रिश्तेदारों का पूरा सहयोग मिल सकता है। आप अपने व्यापार व्यवसाय में काफ़ी अच्छे खासे लाभ कर सकोगे। आपको लाभ के बहुत अच्छे अवसर हाथ लग सकते हैं। आप किसी पुरानी बीमारी से छुटकारा प्राप्त कर सकोगे। आप अपनी किस्मत के बलबूते अपने लाभ को अर्जित कर सकते हैं। पारिवारिक विवादों से बचकर रहने की आवश्यकता है।
कानूनी मामले में आपको लाभ मिल सकता है। अपनों अपनों के प्रति आप कुछ नया करने का प्रयत्न कर सकते हैं। व्यापारियों को व्यापार में नई ऊंचाइयों की ओर अग्रसर होने के मौके प्राप्त होंगे। आप अपने गुस्से पर नियंत्रण रखने की अवश्य कोशिश करें। आपका गुस्सा बने बनाए कार्य को बिगाड़ सकता है, इसलिए गुस्से पर कंट्रोल रखें। आपका दिन बेहतर बने, इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां बिंदुवासिनी। मिथुन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आप अपने कष्टों और समस्याओं से छुटकारा प्राप्त कर सकोगे। आपके द्वारा किए गए कार्य फैसले भी लाभदायक सिद्ध होंगे। मित्रों और रिश्तेदारों का पूरा सहयोग मिल सकता है। आप अपने व्यापार व्यवसाय में काफ़ी अच्छे खासे लाभ कर सकोगे। आपको लाभ के बहुत अच्छे अवसर हाथ लग सकते हैं। आप किसी पुरानी बीमारी से छुटकारा प्राप्त कर सकोगे। आप अपनी किस्मत के बलबूते अपने लाभ को अर्जित कर सकते हैं। पारिवारिक विवादों से बचकर रहने की आवश्यकता है। कानूनी मामले में आपको लाभ मिल सकता है। अपनों अपनों के प्रति आप कुछ नया करने का प्रयत्न कर सकते हैं। व्यापारियों को व्यापार में नई ऊंचाइयों की ओर अग्रसर होने के मौके प्राप्त होंगे। आप अपने गुस्से पर नियंत्रण रखने की अवश्य कोशिश करें। आपका गुस्सा बने बनाए कार्य को बिगाड़ सकता है, इसलिए गुस्से पर कंट्रोल रखें। आपका दिन बेहतर बने, इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां बिंदुवासिनी।